तो गाइस, फानिली लावा Z1 फोन भी मेरे पास मैं आ चुका है एंड इस वीडियो में करेंगे इसी बॉक्स को अन्बॉक्स मैं दूँगा आपको इसी फोन का कैमरा टेस्ट, परफॉर्मेंस टेस्ट हर एक छोटी से छोटी इंफॉर्मेशन इस फोन से रिलेटिड प्राइब लिखा हुआ है और दोस्तो बॉक्स से दूसरे साइड में आपको हैस्टेक प्राउडली इंडियान लिखा हुआ मिल जाएगा तो आप सिर्फ 349 देकर एक साल की वेरेंटी और पढ़वा सकते हैं और आपको इस फोन का प्राइज जादा लिखा हुआ मिल जाएगा बॉक्स में एक्च्वल प्राइज में आपको वीडियो में आगे बता दूँगा नोगे चली करते हैं दियेगे सील्स को ब्रेक करते हैं इसी बॉक्स को ऑन बॉक्स ऑन बॉक्स करते हैं पहले आपको एंवलप देखने को मिल जाता है जिसके अंदर आपको एक बैटरी मिल जा दिये यूस्बी पोर्ट के साथ में आता है नोग इस चले चलते हैं फोन की तरफ हटा लेते हैं इसको उपर के लगाएगा प्रोटेक्शन को देख लेते हैं इसी फोन के लुक को तो इस फोन का जो बॉड़ी है ब्लू कलर का ये फोन है और पीछे की जो बॉड़ी है एंटी थम इंप्रेशन है मतलब कि दोस्तो थम इंप्रेशन वगरा पीछे की तरफ नहीं पड़ेंगे क्योंकि दोस्तो बॉड़ी अगर आप जान से देखें तो लाइनिंग लाइनिंग सा आपको देखने को मिल जागा जिसको रब करने पे कुछ इस प्रकार की साउंड भी आपको स कंडिशन में उसमें भी यह फोन काफी अच्छे से सर्वाइब हो गया तैस इंट्रेस्टिंग जिस फोन का वेट है बैटरी के साथ में 175 ग्राम काफी हलका यह फोन है करने साइड रिवी तो फोन के राइट साइड में आपको पार बटन मिल जाता है उसके ओपर वॉल्यू इस फोन का बैग पैनल खोलने के बाद आप देख सकते हैं आप इस फोन में दो सीम के साथ एक माइक्रो एच्डी कार्ड काफी अराम से लगा पाएंगे नाव गाइस आगर आम बात करें इस फोन के डिस्प्ले की तो आपको इसके डिस्प्ले में प्रोटक्शन मिलता है ग इस फोन में डिस्प्ले टाइप आपको मिल जाता है TFT डिस्प्ले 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 आपकोई जाएंगा दोटाब थोडी-मोडी डिक्कत आपको सनलाइट में मिल जाएगी मैंने अ फैस चीरह मुझह साओ तोमें एक दिक्कत नजर áई डिस्प्ले से रिलेट वह स बात करें इस फोन के hardware and software की तो गैस आपको इस फोन में चिपसेट मिलता है MediaTek Helio A20 का 12 nanometer का चिपसेट है CPU आपको QuadGore का मिलता है 1.8 GHz के स्पीट के साथ में QuadEx से 53 लगाए गया है GPU आपको PowerVR मिलता है GE8320 की आपको इस फोन में काफी अच्छा प्रोसेसर मिलता है इन इस फोन से भी महेंगा 6000 का वह फोन है और उसमें आपको 32 nanometer का चिपसेट मिलेगा वहीं दोस्तों इसमें आपको 12 nanometer का ही मिलता है तो आपको लावा जैडवन में काफी अच्छा performance मिलेगा इन इस फोन में अपरेंटिंग सिस्टम android 10 का देखने को मिल जागा एंड आपको ui android go edition का मिल जागा इस टॉक android experience आपको इस फोन में देखने को मिल जाता है मतलब कि no ads no bloat wear एंड दोस्तों features भी आपको मिलेगे नई styles के gesture मिलता है देख सकते back करने का तरीका को एंड recent में जाने के तरीके को आपको इसमें दो तरीके का back करने का option मिलता है एक तो gesture की मदद से एंड दोस्तों एक button की मदद से एंड इस इंटरेस्टिंग आपको google के apps मिलेंगे इस दोस्तों आपको देखने को मिलेंगे इस इंटरेस्टिंग आपको इस फोन में 4G बोल्टी सपोर्ट भी मिलता है इस टोरेज आपको मिल जागा 2GB RAM 16GB ROM एंड यह फोन कर लें इस फोन के कैमरे की तो पीछे की तरफ आपको एक कैमरा मिलता है 5MP F2.2 अपरचर के साथ में जिसमें आप वीडियो रिकॉर्डिंग मैक्सिमम 1080p तक कर पाएंगे और इस फ्रंट में भी आपको पांच मिल जाता है और फ्रंट से भी आप मैक्सिमम वीडियो रिकॉ रिकॉर्डिंग सेंपल देख रहे हैं वो दोस्तों मैं लावा जेडवन के रियर कैमरे से रिकॉर्ड कर रहा हूं जिसका रिजॉलिशन दोस्तों मैंने 1080p सेट किया हुआ है आप बताइए आपको इसके फ्रंट कैमरे से वीडियो रिकॉर्डिंग कैसा लगा तो कैसे सारी कुछ शॉट्स जो करिम इनके रियर कैमरे से लिए आप देख सकते हैं हर फोटो की टेक्श्चर डिटेलिंग काशी मिलती है और काफी कमाल का मिलता है और जितना मैंने एक्स्पिरियेंस किया है इस फोन का कैमरा दोस्तो 5000 के अंदर का सबसे बेच्ट कैमरा फोन आपको मिल चौर्ट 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 हर फोटो की डिटेलिंग स्टेक्षर वगरा काफी अच्छी मिलती है इस इंट्रस्टिंग फ्रंट केमरे से लिए इस प्रोसेसर काफी अच्छा लगाए गया है प्राइस के अगर कंपर एकटार्डिंग अगर किरें इस फोन के पर्फॉरमंस को इटेल एट्वफॉन के पर्फॉरमंस में आपको लावा जैड़न में काफी अच्छा पर्फॉरमंस मिलेंगा ऐगा कंपरेजन तो दोस्तोफ तो एट्वब्स प्रो में 32 का चीप सेट लगाया है वहीं तो दोटो मैंने इस फोन में परफौमेंस ट्रेश किया है कैसे कंई सहरे एप्स को लगता खोला नहीं क्लोज किया एंदा फिर जाके किछ सफूनं की थीक्त नहीको खोलते वक्त और देख सकते हैं इस phone में दिये गए gesture की मदद से आप काफी easily एक app से दूसरे app में transfer खो पाएंगे तो guys ये काफी अच्छी बात भी और काफी smart work है इस phone में तो guys आपको इस phone का performance काफी अच्छा overall मिल जाता है नोग इस बात का इस sensor की तो guys आपको इस phone में face unlock light sensor, fingerprint sensor कोई भी sensor देखने को नहीं मिलता है ये काफी पड़ी disadvantage इस phone में मिल जाती है वहीं दोस्तों आपको Infinix Smart HD में दूनों चीज ही मिलती है fingerprint and face unlock A23 Pro में आपको दोस्तों face unlock भी मिलता है बट इसमें आपको कोई sensor नहीं मिलता है तो guys ये एक भारी disadvantage कहा जा सकता है नोग इस बात करें इस phone की price की तो आपको ये phone 4999 की इस वक्त मिलेगी 2GB RAM 32GB ROM के साथ में इस समय दोस्तों Republic Day Sale चला है फर्दर आपको ये phone 5500 की देखने को मिल जाएगी अगर दोस्तों overall बात करें तो ये phone काफी अच्छा है काफी जादा अच्छा आपको दोस्तो आइटल 823 Pro के comparison में मिल जाता है और वही दोस्तो आइटल 823 Pro 6000 का है और दोस्तों ये सिर्फ 5000 का है तो guys आप कह सकते हैं कि Z1 आइटल 823 Pro से काफी जादा अच्छा है तो guys बस फिलाल के लिए इस वीडियो में इतना ही उमीद है आपको मेरी ये वीडियो पसंद आयोगी पसंद आयोगी तो दोस्तों आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते हुए वीडियो को लाइक और सेर भी कर दिजे तो guys वीडियो देखने के लिए धन्यवाद तब तक के लिए आप सभी अपना क्या लगिए जय हिन जय भारत